वेलकम बच्चों, कैसे हैं आप सभी? सारे बच्चों का मोस्ट वेलकम है, स्वागत है। तो बच्चों आज हम हाजिर हुए हैं एक बहुत महत्वपूर्ण सेशन पर डिस्कस करने के लिए। जैसा कि आप थंबनेल में ही देख रहे हैं कि लिखा हुआ है कि हिंदी मीडियम को लेकर के एक मन में क्या है आपके एक फोबिया सा बन गया है कि हिंदी मीडियम में जो सिलेक्शन है वो सिलेक्शन क्या है कम होता है। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप एक बात डायरेक्ट बोलेंगे तो आप कह सकते हैं कि हाँ ऐसा होता है, लेकिन अगर आप उसके मर्म में जाएंगे, उसके तह में जो है जाएंगे और चीज़ों का एनालिसिस करेंगे तो आपको लगेगा कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बल्कि सिलेक्शन ना होने की वजह मीडियम नहीं है, बल्कि सिलेक्शन ना होने की वजह कुछ और है। मेरे प्यारे बच्चों, आपके लिए लेके आ जा रहा है 8 अगस्त दिन रविवार सुबह 11 बजे एक Foundation Batch, जिसमें उद्देश्य यही है कि मीडियम नहीं बल्कि कुछ और वजहें हैं। वो कौन सी वजहें हैं जिस वजहों पर इस Foundation Batch में काम किया जाएगा ताकि हमारे बच्चों का सिलेक्शन बड़ी मात्रा में हो सके। हर वो बच्चा जो हमारे आधार बैच से जुड़ेगा, प्रत्येक बच्चे के लिए हमारी कोशिश ये है कि उसे ऐसा प्रॉपर गाइडेंस की दिया जाए जो उसमें क्या है सिलेक्ट हो सके। आइए हम लोग इस पर डिस्कस करते हैं कि क्या सच में हिंदी मीडियम में तैयारी करने से सिलेक्शन में बाधा उत्पन्न होती है। आइए हम देखते हैं पिछले साल जो हमारे सिलेक्शन हुए हैं, पिछले 2012 से लेकर 2019 तक का डेटा का एनालिसिस करते हैं जो कमीशन ने दिया है, और देखते हैं कि क्या सच में ऐसा है। जब हम लोग इसका एनालिसिस करेंगे तो हम देखेंगे कि ऐसा सच में नहीं है। दरअसल समस्या ये हो रही है कि हम लोगों से प्रीलिम्स ही क्वालिफाई नहीं हो पा रहा है। हिंदी मीडियम में सबसे मेजर प्रॉब्लम ये है कि हमारे हिंदी मीडियम का जो बच्चा है वह पीटी ही नहीं क्वालिफाई कर पा रहा है, और इसी की वजह से फाइनल सिलेक्शन भी हमारा क्या है कम हो रहा है। हिंदी मीडियम में पीटी में क्यों नहीं क्वालिफाई कर पा रहा बच्चा, उसके पीछे की वजह मीडियम नहीं है, क्योंकि दोनों बच्चों को पेपर सेम मिलता, क्वेश्चन सेम मिलते, आंसर लगाना रहता है, बावजूद उसके वो बच्चा सिलेक्शन ले लेता है और आप पीछे रह जा रहे हैं। वजह मीडियम नहीं है, वजह है आपके पढ़ाई की रणनीति। आपको जो गाइडेंस मिलना चाहिए उस गाइडेंस में कमी है, कहीं ना कहीं उस गाइडेंस में कमी है जिस गाइडेंस के ज़रिए आपको आईएएस बनना है। कहीं ना कहीं उस अप्रोच में कमी है। जो आपका आधार बैच बच्चे लाया जा रहा है, इसका नाम आधार ही इसलिए रखा गया है क्योंकि इसमें इस मुद्दे पर बल दिया जा रहा है कि किस तरीके से या किस प्रकार से हिंदी मीडियम के बच्चों को इस तरीके से तैयार किया जाए कि वो एग्ज़ाम में सफल हो सके। हम अगर देखेंगे तो पीटी में पिछले वर्ष के डेटा का एनालिसिस करेंगे तो हमारे बच्चे पीटी में क्वालिफाई नहीं हो पा रहे हैं। देख सकते हैं 2012 का और 13 का ये कमीशन ने निकाला हुआ है। इसमें आप रिजल्ट देख सकते हैं, जैसे ये आपका क्या दिया हुआ है, 2012 यहाँ पर आपका दिया क्या है, हिंदी मीडियम। आप देखेंगे इसमें से सिलेक्शन हुआ है कितना, 1956, कितना, 2012 में। फिर ऐसे ही अगर हम बात करें 2013 की, है ना, क्या बात करें, अगर हम बात करेंगे 2013 की, तो 2013 में देखते ही इनका सिलेक्शन कितना है आपका, 1453 है। कितना, 1453। जाहिर सी बात है कि total number of result prelims में निकाला जा रहा है 12,000 बच्चों का, और हमारे बच्चे 2000 भी नहीं पहुंच पा रहे हैं या उसके आसपास हैं, तो फिर फाइनल जब सिलेक्शन होगा तो जाहिर सी बात है उसमें हिंदी मीडियम का क्या है, कम आएगा। इसका मतलब यह है कि जो हमारी तैयारी की तरीका है, उस तैयारी के तरीके में कहीं ना कहीं क्या है, मिस्टेक है। आधार बैच ही इसीलिए लाया जा रहा है, उसका नाम रखा गया ताकि आपके तरीकों को बेहतर किया जा सके। तो हमने तो केवल आपको क्या है, ये 2 सालों का बताया, कुछ और सालों के वर्ष, कुछ विगत वर्षों के जो पेपर है अगर उसका एनालिसिस करते हैं तो हम देख सकते हैं, यहाँ पर भी इसका क्या है, हम लोग एनालिसिस कर सकते हैं। इसमें हम देखेंगे तो Hindi medium student qualify prelims in parts past year 2014 का देख लेते हैं तो कितना है, इक्कीस सौ पंचानवे, इक्कीस सौ इक्यानवे के आसपास। 2015 में हम देखते हैं तो चौबीस सौ उनतालीस के आसपास है। 2016 में 1300 कितना है, 20 है। 2017 में एक हज़ार छाछठ है। 2018 में 800 कितना है, 89 है। दिन पर प्रतिदिन हम अगर देखेंगे तो हमारा जो रिजल्ट है वो क्या है, हिंदी मीडियम का डाउन हो रहा है, किसमें, प्रीलिम्स में ही। तो जब आपसे पीटी ही नहीं क्वालिफाई हो रहा है, फिर आप ये कैसे उम्मीद रखते हैं कि फाइनल जो सिलेक्शन होगा उसमें हमारा सिलेक्शन ज़्यादा होगा। तो मीडियम में गड़बड़ी नहीं है, पेपर से मिल रहा है। सवाल ये उठता है क्या सच में हिंदी मीडियम में रिजल्ट अगर डाउन हो रहा है तो हमारा सिलेक्शन नहीं होगा, क्या हम टॉप नहीं कर सकते हैं? बच्चों ऐसा कतई नहीं है। अगर आपको एक प्रॉपर गाइडेंस मिल जाए, अगर आपको ये बात पता हो जाए कि हिंदी मीडियम में प्रीलिम्स में डिस्क्वालीफाई क्यों हो रहे हैं, हमें upsc को कैसे हैंडल करना है जिससे हम प्रीलिम्स क्वालिफाई कर ले जाएं, उन कमियों को अगर आप जान जाएं तो यकीनन ये जो संख्या आप देख रहे हैं ये संख्या बढ़ करके 50% तक हो सकती है, 60% तक हो सकती है। यानी आपकी संख्या बराबर छोड़िए इंग्लिश मीडियम के बढ़ भी सकती है, लेकिन आपको उन कमियों को अगर जानेंगे तब, अगर आपको कमियां पता चल जाएंगी तो आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, आप सिलेक्शन ले सकते हैं। उसके लिए ही बच्चे आपके लिए आधार बैच लाया जा रहा है, जो कि 8 अगस्त सुबह 11 बजे अगले संडे को आएगा, जो नेक्स्ट संडे आ रहा है उस संडे को 8 अगस्त को विवेक सर इसके बारे में बताएंगे पूरी स्ट्रेटजी कि आधार बैच में ऐसा क्या होने वाला है, हमारा उद्देश्य क्या है, हमारा उद्देश्य क्या है, हम कैसे 2022, 23, 24 या विगत वर्षों में जो बच्चे हमारे आने वाले वर्षों में, है ना, सॉरी, आने वाले वर्षों में जो एग्ज़ाम देंगे वो कैसे प्रीलिम्स जो है उनका निकले।
हमारी कोशिश ये होगी कि जो आधार बैच में बच्चे आ रहे हैं उन प्रत्येक बच्चों को इस तरीके से तैयार करना, एक एक बच्चे को तैयार करना कि जो कमियां थी जिसकी वजह से डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं वो सुधर जाए और हर बच्चा हमारा प्रीलिम्स क्वालिफाई करे, तभी जाकर के फाइनल में हमारा क्या है रिजल्ट दे पाएगा। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने इन कमियों पर काम किया है और काम किया तो उन्हें सफलता भी मिली, उन्होंने रैंक भी हासिल किया। आइए कुछ हमारे सामने उसके मिसाल हैं, उन मिसाल को हम क्या कर सकते हैं, देख उन मिसाल को ले सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर ये फोटो आप हो सकता है अनजान हो, लेकिन ये है किरण कौशल, जिनका ऑल इंडिया रैंक 3 था, थर्ड रैंकर हैं ये, तीसरी रैंक है इनकी। कितनी इनकी बच्चे अगर हम बात करेंगे तो इनकी कितनी है, तीसरी रैंक है, समझ रहे हैं ना, इनकी कितनी है बच्चे अगर हम बात करें तो इनकी तीसरी रैंक है। आप सोच सकते हैं कि इन्होंने किस तरीके से अपनी रणनीति बनाई होगी कि थर्ड रैंक हासिल किया। इसी तरीके से हम यहाँ पर देख सकते हैं कौन है, निशांत जैन, बड़ा चर्चित सा नाम है। इन्होंने किताबें लिखी, हिंदी मीडियम के लिए बहुत काम किया, हिंदी मीडियम को जागरूक किया, बच्चों को समझाया भी, सेमिनार किया, किताबें लिखी और बताया कि इंग्लिश कोई हवा नहीं है, ऐसा नहीं है कि इंग्लिश में पढ़ने वाला क्वालिफाई करेगा और हिंदी में पढ़ने वाला डिस्क्वालीफाई करेगा। वो हर प्रत्येक स्टूडेंट जो बेहतर रणनीति के साथ काम कर रहा है, जो उन कमियों पर काम कर रहा है जिससे वो डिस्क्वालीफाई हो रहा है, अगर उसे पता चल जाए तो यकीनन वो अपने लक्ष्य को पा सकता है। और आधार बैच में जो कि 8 अगस्त को आ रहा है आपका 11 बजे, उसमें ज़रूर इन सब चीज़ों पर काम किया जाएगा ताकि निशांत जैन जैसे लोग आप में से ही निकल करके बीच से आए। तो केवल निशांत जैन नहीं, ऐसे और भी लोग हैं, आप इन्हें देख सकते हैं, ये हमारे साथ पढ़े हुए हैं। हेमंत सत्ती इनका नाम है, 88वीं रैंक थी इनकी, कितनी, 88th रैंक थी। इन्होंने भी इन कमियों पर काम किया और कमियों पर काम किया तो ये फाइनली सेलेक्ट हुए और इनकी 88 यानी 88वीं रैंक आई। कहने का मतलब ये है बच्चे कि आपको काम करना है तो अपनी कमियों पर, उन कमियों पर जिन कमियों से आप प्रीलिम्स में क्या है डिस्क्वालीफाई होते हैं, अगर उन कमियों पर आप अच्छे से काम करते हैं तो यकीनन एक दिन आपका भी तिरंगा फहराएगा, एक दिन आपका भी झंडा बुलंद होगा, एक दिन आपका भी सिलेक्शन होगा, एक दिन आप भी अपने मकाम में हासिल हो कर सकते हैं। तो हिंदी इंग्लिश मीडियम का खेल नहीं, यहाँ खेल है तो उन स्ट्रेटजी का है जिन स्ट्रेटजी के माध्यम से आप एग्जाम को क्वालिफाई करते हैं। उन कमियों को जो कमियां आपको बाहर का रास्ता दिखाती हैं। IAS PCS By Exampur जब 8 अगस्त को सुबह 11 बजे अनाउंसमेंट करेगा इसकी, तो इन कमियों को बाकायदा ध्यान में रखा जाएगा ताकि आने वाले वर्षों में हमारे बच्चे जो एग्जाम दें वो इसमें ज़रूर क्वालिफाई करें।
एक और नाम है जिससे आप लोगों ने बहुत अच्छे से इस नाम से परिचित होंगे, ये वो नाम है रवि कुमार सिहाग, जो हिंदी मीडियम से फर्स्ट रैंक है जिनकी। रवि कुमार सिहाग दो बार एग्जाम क्वालिफाई किए, दो बार फाइनल सिलेक्शन लिए। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इन्होंने कमियों पर काम किया होगा तभी ये दो बार फाइनली सेलेक्ट हुए। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो हिंदी मीडियम में प्रीलिम्स नहीं क्वालिफाई कर पा रहे हैं, जहां वहीं रवि कुमार सिहाग दो बार अगर क्वालिफाई किए तो इसका मतलब ये हुआ कि इन्होंने उन रणनीतियों, उन स्ट्रेटजीज पर काम किया, उन कमियों पर काम किया जिससे हिंदी मीडियम के बच्चे बाहर हो रहे हैं। उन्हीं रणनीतियों, स्ट्रेटजीज को बहुत बेहतर तरीके से बताने के लिए इस तरीके से पूरा आपको तैयार किया जाएगा कि जब आप एग्जाम देने जाएं तो यकीनन आप भी रवि कुमार सिहाग बने, आप निशांत जैन बने, हमारी बच्चियां किरण कौशल जैसा नाम रोशन करें, हमारे बच्चे जो है हेमंत सत्ती जैसा बने। और यकीनन जब हम उस पर प्रॉपर लग करके दिन और रात काम करेंगे तो यकीनन वो दिन दूर नहीं है कि हम इस आधार से, इस आधार बैच से अपनी नाव को इस तरह मजबूत करेंगे कि जब हम एग्ज़ाम देने जाएंगे तो यकीनन हमारा सिलेक्शन होगा। हमारा प्रण ये है कि हर वो बच्चा जो गरीब है, जो मजलूम है, जिसको गाइडेंस प्रॉपर नहीं मिल पा रहा है, जो संसाधनों के अभाव में, जागरूकता के अभाव में कहीं ना कहीं अपने सपने को खो रहा है, उसके सपने को एक नया आयाम देना, उसके लिए ही आधार बैच दिन रविवार सुबह 11 बजे 8 अगस्त को आ रहा है। उसके साथ आप लोग ज़रूर मिलिएगा। और बच्चों, अगर आपके दिमाग में कहीं ये चल रहा होगा कि आप फाइनली सिलेक्ट नहीं हो सकते, आप टॉपर नहीं बन सकते, इसलिए क्योंकि आपका बैकग्राउंड पुअर है, आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं, आपका मीडियम हिंदी है, तो यकीनन ये सब दिमाग से निकाल दीजिए। आपको मेहनत करना है और अपने, अपने सपने को पाने के लिए जो रणनीति होनी चाहिए, स्मार्ट वर्क जिसे बोल सकते हैं, उस रणनीति पे काम करना है, जो कि आधार बैच में आपको कराया जाएगा। कुछ चीज़ें होती हैं जो आप खुद कर सकते हैं, कुछ चीज़ें होती हैं जिसे कराने की आवश्यकता होती है, विशेषज्ञता की आवश्यकता होती है। आधार बैच में दोनों चीज़ें कराई जाएंगी। जो चीज़ें आपसे होने वाली हैं वो आपको बताया जाएगा करने के लिए, जो चीज़ें आपसे नहीं हो सकती हैं हम हमारे द्वारा, हमारी फैकल्टीज़ के द्वारा जो हो सकती है वो आपको प्रॉपर गाइड किया जाएगा, ताकि आप अपने लक्ष्य को पाने, पाने में पूरी तरह से सफल हो सकें। मुझे उम्मीद है कि 8 अगस्त को जब हमारा आधार बैच लॉन्च होगा तो आप उसमें ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि आपका लक्ष्य है आगे आईएएस बनने का। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। मिलते हैं 8 अगस्त को दिन रविवार सुबह 11 बजे। धन्यवाद, नमस्कार।